हेलो गाइज, वेलकम तु माई चैनल, आइम सशांकतिवारी और दिस इस माइन अधर वीडियो तो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं आखता हूँगा एक नए अपडेट के बारे में और दोस्तों यह जो अपडेट है, यह यूटूब प्लेटफॉर्म पे नहीं हुआ है क्योंकि यह अपडेट वॉइटी स्टुडियो अप्लिकेशन के अपर हुआ है और यहां भी दोस्तों अब यूटूब जो भी अपडेट कर रहा है वो बहुत ही important है क्योंकि आपको पता ही होगा दोस्तों बहुत से ऐसे creators हैं जो mobile user है तो ज्यादा तर update mobile user के लिए ही हो रहे हैं जैसे उनका जो YouTube का वर को बहुत ही easily हो और उनको सारी information भी बहुत easily मिलती रहे तो without wasting any time वीडियो को start करते हैं हमें पता ही होगा और जैसे कि आपको पता है कि वाइटी शुडियो अप्लिकेशन को जब हम लोग open करते हैं तो front में ही दोस्तों subscriber के बाद हम लोग को channel analytics का एक option मिलता है जहां पे हम लोग को दोस्तों अपने channel से related बहुत सारी analytics देखने को मिल जाती है और हमारे चैनल के व्यूज subscriber, earnings सब कुछ बताया जाता है तो दोस्तों यहां पे अब इसके ओपर एक update हुआ है और यह update बहुत ही कमाल का हुआ है क्योंकि दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि हमारा जो desktop version होता है YouTube channel का वहां पे दोस्तों हम लोग को एक channel dashboard देखने को मिलता है पर वो चीद दोस्तों laptop या desktop में possible होती है और उस dashboard में हम लोग को सारी information मिलती है अपने YouTube के work से related अपने YouTube channel के analytics से related तो यहां पे दोस्तों वो same criteria वो same concept को YouTube ने copy paste किया है mobile user के लिए और दोस्तों mobile user भी अब अपने वाइटी studio application पे वो dashboard देख पाएंगे same उसी से मिलता जुलता दोस्तों concept copy किया गया है और यहां पे अब आपको एक YouTube के वोईटी studio application पे channel dashboard का option मिल जाएगा और वहां पे आपको subscriber के बाद channel dashboard मिलेगा जिसमें main चार boxes होंगे और उस boxes में भी आपको बहुत सारी analytics मिलेगी तो वो सारे boxes में दोस्तों जो main चीज़ है वो सबसे पहला box होगा views का उस views के box में आपको सारी details और analytics मिलती रहेगी और उसी क साथ साथ जो एक और box होगा दोस्तों वो होगा watch time का और watch time से related आपको सारी analytics सारी details accurate जो होती है दोस्तों detail वो सब कुछ आपको उस watch time वाले box में मिल जाएगी और उसी के साथ साथ दो boxes और हैं जो है दोस्तो subscriber change का कितने subscriber per day बढ़ रहे हैं या घट रहे हैं वो सब कुछ आप आपको वहां पर मिलेगा और उसी के बगल में एक और box होगा जहां पर है revenue दोस्तों जो आपकी estimated revenue होती है per day के हिसाब से वो सब का आपको accurate पूरा detail मिलेगा उस revenue वाले box में तो यह दोस्तों चार कॉलम का एक पूरा dashboard बनाया जाएगा आपको वाइटी studio application पर यहां पर आपक के हेल्प से सारी analytics को देख पाओगे तो दोस्तों यह था आज का वीडियो होपी लाइक दिस वीडियो प्लीज लाइक इन subscribe my channel थैंक्स